Hello and welcome you all dear students. आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे दो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट इंडेक्सेस जो कि हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पे जाओ, वहां पे सर्च करो Malik Tutorial, उस ग्रुप को ज्वाइन करो, वहीं पे आपको इस वीडियो की पीडीएफ मिल जाएगी। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे SDG Urban Index 2021। इसको रिलीज किया है नीति आयोग ने under the Indo German cooperation और ये इस इंडेक्स का फर्स्ट एडिशन है। इस इंडेक्स का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? जो हमारी सिटीज हैं उनको हमने इस तरह से बनाना है जो हमारे पास सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं उनको हम 2030 तक अचीव कर सकें। इस इंडेक्स को प्रिपेयर किया है नीति आयोग ने and Germany International Cooperation Agency GIZ and BMZ ने। ओके, और इस इंडेक्स में 46 target, 77 indicators and 56 urban area को कंसिडर किया है। यहां पे सबसे पहले आपको क्या याद रखना है, ये इस इंडेक्स का फर्स्ट एडिशन है, इसको प्रिपेयर किया गया है नीति आयोग ने किसके साथ मिलके, Germany International Cooperation Agency GIZ and BMZ के कोलैबोरेशन से। ओके, उसके बाद आपको याद रखना है इस इंडेक्स में 46 टारगेट लिए गए हैं जिसमें 77 इंडिकेटर्स हैं एंड 56 अर्बन एरियाज को कंसिडर किया गया है। नाउ अगर हम बात करेंगे रैंकिंग स्केल की, जिस तरह से सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स में स्टेट्स एंड यूटीज को स्कोर दिया जाता था बिटवीन 0 टू 100, इसी तरह से यहां पे भी अर्बन एरियाज को स्कोर दिया जाता है बिटवीन 0 टू 100। ओके, और 100 का मतलब है उस गोल को उस पर्टिकुलर अर्बन एरिया ने अचीव किया है, अगर 0 होगा मतलब अभी कुछ भी नहीं किया है। ओके, और यहां पे भी अर्बन एरियाज को क्लासिफाई किया जाता है on the basis of composite score, जितना स्कोर होगा उसी हिसाब से हम क्लासिफाई करते हैं। जैसे अगर किसी पर्टिकुलर अर्बन एरिया का स्कोर होगा बिटवीन 0 टू 49 वो एस्पिरेंट में होगा, अगर स्कोर होगा बिटवीन 50 टू 64 तो परफॉर्मर, और अगर 65 टू 99 तो फ्रंट रनर, एंड अगर 100 होगा तो इसका मतलब अचीवर। ओके, बिल्कुल सेम है, कोई भी डिफरेंस नहीं है।
अब हम देखेंगे performance of the urban areas. यहां पे टॉप परफॉर्मेंस है शिमला की, जिसमें उसका स्कोर है 75.50 यानी रैंक नंबर वन। उसके बाद सेकंड नंबर पे है कोयम्बटूर, जिसका रैंक टू है विद स्कोर 73.29। और थर्ड प्लेस पे दो अर्बन एरियाज हैं, चंडीगढ़ एंड तिरुवनंतपुरम। ओके, उसके बाद अगर हम देखेंगे वोरेस्ट परफॉर्मेंस, सबसे घटिया परफॉर्मेंस है धनबाद की, जिसका रैंक जो है 56 है और स्कोर कितना है 52.43। इसी तरह से मेरठ, इसका स्कोर है 54.64 एंड रैंक कितना है 54। देन ईटानगर, इसका जो स्कोर है, सॉरी इसका स्कोर आएगा 55 एंड देन 54। बस आप ऊपर से तीन याद रखो एंड बॉटम से आप तीन याद रखो। यहां पे मैंने दो इसलिए लिए हैं बिकॉज इन दोनों का रैंक सेम है। और अगर हम बात करेंगे जम्मू एंड कश्मीर की, जम्मू एंड कश्मीर से सिर्फ श्रीनगर को लिया गया था, जिसमें रैंक था 39 एंड श्रीनगर का जो स्कोर था वो था 61.50। ओके, और अगर हम बात करेंगे टॉप परफॉर्मेंस, श्रीनगर ने टॉप किया था गोल नंबर सेवन में, यानी अफोर्डेबल एंड क्लीन एनर्जी, जिसमें श्रीनगर का आया था 98 मार्क्स, यानी स्कोर आया था। उसके बाद दूसरे नंबर पे peace justice and strong institution, यहां पे 90 स्कोर था। उसके बाद वोरेस्ट परफॉर्मेंस थी गोल नंबर एट में, यानी decent work and economic growth. यहां पे आप इसको याद रखो, गोल नंबर सेवन में सबसे अच्छी परफॉर्मेंस थी एंड गोल नंबर एट, सेवन एट साथ साथ ही है, गोल नंबर एट में सबसे वोरेस्ट परफॉर्मेंस थी। बस इतना आपके लिए काफी होगा। और आपको एक चीज याद रखनी है, इंडिया एंड जर्मनी की तीन फील्ड्स में कोऑपरेशन है। मे बी पॉसिबल ये भी पूछा जाए किस किस में है, एनर्जी में, environment and management of natural resources and then sustainable urban development. Next अब हम डिस्कस करेंगे national multidimensional poverty index. Now इस इंडेक्स से पहले इंडिया में बहुत सारे पॉवर्टी इंडेक्स रिलीज हुए हैं, बट वो सारे इंडेक्स सिर्फ एक ही एस्पेक्ट यानी मॉनेटरी एस्पेक्ट को कंसिडर करते थे, यानी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक मॉनेटरी वैल्यू फिक्स करती थी, let us suppose that hundred rupees per day, ठीक है, हंड्रेड रुपीज पर डे कंसिडर किया, जिसके पास हंड्रेड रुपीज होंगे वो गरीब नहीं है, जिसको इससे कम पर डे रुपीज होंगे वो गरीब होगा।
लेकिन अगर हम प्रेजेंट सिचुएशन देखेंगे, पैसा ही सब कुछ नहीं होता है। पैसे के साथ साथ एजुकेशन, हेल्थ और बहुत सारी चीजों की जरूरत होती है। इसीलिए मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स ये सारे डायमेंशन को देखता है, यानी मल्टी डायमेंशनल है, ये सिर्फ एक ही डायमेंशन को कंसिडर नहीं करता है। ओके, और ये इस टाइप का इंडिया में फर्स्ट टाइम रिलीज हो रहा है। नाउ जो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स है ये दो रिलीज होते हैं, एक global multi dimensional poverty index और एक जो कि फर्स्ट एडिशन है NationalMultidimensionalPovertyIndex का, जो कि सिर्फ इंडिया की बात करता है, इंडिया की स्टेट्स की एंड आल्सो यहां पे डिस्ट्रिक्ट्स भी कंसिडर किए गए हैं। ये जो NationalMultidimensionalPovertyIndex है इसको रिलीज किया है नीति आयोग ने on the basis of 2015-16 national family health survey. सबसे पहला पॉइंट जो आपको याद रखना है, नीति आयोग ने इसको रिलीज किया और किसके बेसिस पे? 2015-16 national family health survey. Okay, उसके बाद सेकंड चीज जो आपको याद रखनी है, इसमें यानी NationalMultidimensionalPovertyIndex में सेम मेथड अप्लाई होते हैं जो कि global multi dimensional poverty index में इस्तेमाल होते हैं। ठीक है, उसके बाद अगर हम बात करेंगे global multi dimensional poverty index की, इसको रिलीज करता है यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम यानी UNDP and the Oxford poverty and human development initiative. ठीक है, ये चीज आपको याद रखनी है। और इस साल जो कि जुलाई में रिलीज हुआ था, जिसमें global multi dimensional poverty index में 109 कंट्रीज को कंसिडर किया था विद 5.9 बिलियन पीपल। अगर हम थोड़ा ग्लोबल डेटा की बात करेंगे, according to global multidimensional poverty index 1.3 billion people are multi dimensionally poor, यानी वो मल्टी डायमेंशनली पुअर है। बहुत सारी डायमेंशंस हैं जिनको हम अभी आगे डिस्कस करेंगे, जिसमें 50% यानी almost 644 million are under the age of 18। ठीक है, एंड अप्रोक्सीमेटली 85% जो पीपल हैं यानी 1.3 बिलियन पीपल्स में से 85% कहां रहते हैं? मिडल इनकम कंट्रीज में, यानी सब सहारन अफ्रीका और साउथ एशिया में।
ओके, और अगर हम बात करेंगे इंडिया की, तो इंडिया में सबसे ज्यादा गरीब कहां पे है? लो ट्राइब्स आर कास्ट, यानी सबसे ज्यादा गरीबी कहां पे है? लो ट्राइब्स या लो कास्ट में, जो कि कुछ डेटा यहां पे अवेलेबल है। Scheduled tribes 9.4% and then scheduled caste 33.3% and other backward classes 27.2%। Okay, तो ये कुछ डेटा था ग्लोबल मल्टीडायमेंशनल इंडेक्स का। उसके बाद अगर हम बात करेंगे NationalMultidimensionalPovertyIndex, जिसको नीति आयोग रिलीज करता है, जो एमपीआई कोऑर्डिनेशन कमेटी है, इसमें टोटल 14 मिनिस्ट्रीज एंड डिपार्टमेंट्स हैं, जिसमें इंडिया की 12 मिनिस्ट्रीज एंड डिपार्टमेंट्स हैं एंड दो एडिशनल है, United Nation Development Programme and Oxford Poverty and Human Development Initiative. इसको भी थोड़ा आप नजर जरूर मारिएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे पैरामीटर्स, यानी जो NationalMultidimensionalPovertyIndex है, इनमें कौन से पैरामीटर इस्तेमाल किए जाते हैं, तो इसमें हमारे पास 3 डायमेंशंस हैं, health, education and standard of living. ठीक है, एंड इसी के बेसिस पे वेट असाइन किया जाता है, हर एक को one upon three, one upon three and one upon three. Okay, उसके बाद अगर हम इंडिकेटर्स की बात करेंगे तो यहां पे 12 इंडिकेटर्स यूज किए जाते हैं। ये चीज आपके लिए उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको याद रखना है डायमेंशन एंड इंडिकेटर्स। ठीक है, कितने डायमेंशन है? 3 डायमेंशंस हैं एंड 12 इंडिकेटर्स हैं। उसके बाद अगर हम बात करेंगे ग्लोबल मल्टीडायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स की, यहां पे भी 3 डायमेंशंस हैं बट यहां पे सिर्फ 10 इंडिकेटर्स हैं। जो एडिशनल 2 इंडिकेटर्स हैं वो कौन-कौन से हैं उनको हम यहां पे देखेंगे। वो है antenatal care and bank account. ये दो एडिशनल इंडिकेटर्स हैं NationalMultidimensionalPovertyIndex में। बाकी बिल्कुल सेम है, जो यहां पे है वही आपको यहां पे भी दिखेंगे। ओके, इन सबको आप जरूर नजर मारिएगा। इनके साथ जो है ना one upon six, one upon six, ये इनकी वेटेज है। ये आपके लिए उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट आपको डायमेंशंस एंड इंडिकेटर याद रखने हैं। उसके बाद अगर हम बात करेंगे मेथड कौन सा इस्तेमाल होता है, तो यहां पे मेथड होता है कैलकुलेट द हेड काउंट्स, यानी हाउ मेनी आर पुअर्स, कितने पुअर्स हैं उसको डिनोट किया जाता है एच के साथ, और multiply by on average how poor the poor is, एक गरीब कितना ज्यादा गरीब है उसको डिनोट किया जाता है ए के साथ। एंड then हमारा जो एमपीआई है यानी मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स है वो उसका रिजल्ट आ जाता है। ठीक है, तो सिंपल सा फॉर्मूला है, इसको आप याद रखिएगा।
अब हम देखेंगे poverty of Indian states. According to multidimensional poverty index, Indian states में बिहार में सबसे ज्यादा गरीबी है, 51.91% बिहार में लोग क्या है, गरीब है, यानी 100 में से ऑलमोस्ट 52 लोग क्या है वो गरीब है। उसके बाद दूसरे नंबर पे झारखंड एंड then Uttar Pradesh. ठीक है, ये जो है टॉप स्टेट्स हैं जहां पे सबसे ज्यादा गरीबी है। ये तीन आपको याद रखनी है। एंड then सबसे कम जहां पे गरीबी है केरला, गोवा एंड सिक्किम में, जहां पे केरला में सिर्फ 0.71% लोग गरीब हैं। ओके, उसके बाद अगर हम यूनियन टेरिटरीज की बात करें, दादरा एंड नगर हवेली यहां पे सबसे ज्यादा गरीब हैं 27.36% एंड then second number पे अपना जम्मू एंड कश्मीर है 12.58% यहाँ पे गरीब हैं। ठीक है, और सबसे ज्यादा कम गरीबी कहां पे है, वो है पुडुचेरी में, जहां पे सिर्फ 1.72% लोग क्या है, गरीब है। यहां पे आपको ये याद रखना है Puducherry and then Dadra and Nagar Haveli और जम्मू कश्मीर की भी याद रखो क्योंकि हम हैं ही जम्मू कश्मीर से। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे top three states and last में टॉप जो बॉटम में जो तीन स्टेट्स हैं उनको आपने याद रखना है। उसके बाद अगर हम ओवरऑल बात करेंगे कि एमपीआई, इंडिया का एमपीआई स्कोर कितना रहा, वो रहा 0.118। यहां पे इस चीज को आपको याद रखना है। एंड then अगर रूरल का पूछा जाए तो 0.155 एंड अर्बन में 0.04, यानी मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स का स्कोर है ये। ओके, बस इतना आपको इसमें याद रखना है। उसके बाद हम बात करेंगे जम्मू एंड कश्मीर की। जम्मू एंड कश्मीर का जो ओवरऑल स्कोर रहा था वो था 0.055, जहां पे रूरल एरियाज में 0.073 स्कोर है एंड अर्बन में 0.015, यानी रूरल में ज्यादा गरीबी है एज कंपेयर टू अर्बन। उसके बाद हम देखेंगे district wise poverty in Jammu and Kashmir. सबसे पहले मेरा आपसे एक क्वेश्चन है, आपने कमेंट करके मुझे बताना है आप किस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हो और जब आपने इस इंडेक्स को देखा आपको क्या फील हुआ। आइदर अगर आप गरीब डिस्ट्रिक्ट में रहते हो आपको कैसी फीलिंग आई, या आप किसी अमीर डिस्ट्रिक्ट में रहते हो। ठीक है, आपने कमेंट करके मुझे जरूर बताना है और अपने डिस्ट्रिक्ट का जो परसेंटेज है वो भी लिखनी है।
अगर हम जम्मू एंड कश्मीर की बात करें, जम्मू एंड कश्मीर में सबसे ज्यादा गरीब लोग कहां रहते हैं? वो रामबन में रहते हैं, यानी 35.26% लोग क्या है, गरीब है, यानी 100 में से लगभग लगभग 36 लोग क्या हैं, वो गरीब हैं। सेकंड नंबर पे Doda and then Rajouri. Okay, top three districts रखो और फिर अपना डिस्ट्रिक्ट भी याद रखो, आपको भी पता होना चाहिए आपके डिस्ट्रिक्ट में कितनी गरीबी है। उसके बाद सबसे ज्यादा कम गरीबी है श्रीनगर में, जो भी श्रीनगर से उसको कंग्रेचुलेशन। यहां पे सबसे ज्यादा कम गरीबी है, सिर्फ 1.51% लोग गरीब है, then Pulwama and Shopian. Okay, ये तीन जो है बहुत खुशकिस्मत हैं जहां पे बहुत ही कम गरीबी है। उसके बाद अगर हम बात करेंगे स्कोर की, तो स्कोर आपके लिए उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट आप जहां पे सबसे ज्यादा गरीबी है वो आप याद रखो। रामबन में 0.163 इस रामबन का स्कोर है, एंड श्रीनगर जहां पे सबसे ज्यादा कम गरीबी है यानी 0.006 ये इसका स्कोर है। तो ये दो आप याद रख सकते हो, मे बी पॉसिबल ये पूछे जाएं। इस वीडियो का यहीं पे एंड होता है, बस इतना सब आपको याद रखना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड क्लासमेट के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। Thanks for watching.